हमारा ग्रह बदल रहा है, तापमान बढ़ रहा है, मौसम के मिजाज अप्रत्याशित होते जा रहे हैं, ग्लेशिर खतरनाक दर से पिघल रहे हैं, यह जलवायू परिवर्तन है और इसका प्रभाव हर जगह महसूस किया जा रहा है, हम इसे अन्यमित मानसून, समुद्र के ब जलवायू परिवर्तन मुख्य रूप से प्रिथवी के वायू मंडल में ग्रीन हाउस गैसों की बढ़ती सांद्रता से प्रेरित है, यह गैसे जैसे कार्बन डायोनकसाइड, मीठिन और नाइट्रस ऑंकसाइड सूर्य से गर्मी को रोकती हैं, जिससे ग्रह का धीरे-धीर के गर्म होना शुरू हो जाता है, जबकि यह गैसें प्राकृतिक रूप से होती हैं, मानविय गति विध्यों ने वातावरण में उनकी सांद्रता में काफी वृध्धी की है, जिससे ग्रीन हाउस प्रभाव बढ़ गया है, भारतिय संदर्भ में कई कारक ग्रीन हाउस गै से प्रेरितवनों की कटाई कार्बन डायोनकसाइड को अवशोशित करने की ग्रह की क्षमता को और कम कर देती है, इसके अतिरिक्त प्रिश्य पध्धतियां विशेश रूप से पशुधन पालन और चावल की खेती मीठेन उत्सर्जन में महत्वपूर्ण योगदान करती ह जबकि जलवायू संकट का पैमाना भारी पढ़ सकता है, यह याद रखना महत्वपूर्ण है कि इसके प्रभावों को कम करने में प्रत्य एक व्यक्ति की भूमिका होती है हमारे दैनिक जीवन में साधारन बदलाव, सामूहिक रूप से एक महत्वपूर्ण बदलाव ला सकते हैं सार्वजनिक परिवहन, साइकल चलाना या पैदल चल कर निजी वाहनों पर अपनी निर्भरता कम करने से कार्बन उत्सर्जन में काफी कमी आ सकती है अपने घरों और कार्यस थलों में उर्जा दक्षता को अपनाना एक और प्रभावशाली कदम है उर्जा को शलूप करणों पर स्विच करना, LED लाइटों का उपयोग करना और उर्जा की बरबादी को कम करना हमारे कार्बन पदचिहन को काफी हद तक कम कर सकता है खपत के प्रती सचेद द्रिष्टिकोन अपना कर, कम करना, पुन उपयोग करना और रिसाइकल करके एक स्थाई भविश्य में और योगदान दे सकते हैं एक ठंडे कल की ओर बदलते परिवेश के लिए समाधान, जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए बहु आयामी द्रिष्टिकोन की आवश्यक्ता है सौर, पवन और जल विद्युत जैसे अक्षय उर्जा स्रोतों में निवेश महत्पून है भारत ने अक्षय उर्जा परिणियोजन में महत्पून प्रगति की है स्थाई क्रिशि पधतियों को बढ़ावा देना जलवायू कार्रवाई का एक महत्पून पहलू है जंगलों की रक्षा और उन्हें बहाल करना जलवायू परिवर्थन को कम करने के लिए महत्पून है वन आवरन को बढ़ाने की भारत की प्रतिबधता सही दिशा में एक कदम है बहुतों की शक्ति हमारे भविश्य के लिए एक सामूहिक लड़ाई जलवायू परिवर्थन का मुकाबला करना केवल सरकारों और नीति निर्माताओं की जिम्मेदारी नहीं है इसके लिए समाज के सभी वर्गों के सामूहिक प्रयास की आवश्यक्ता है अपनी आपूर्ती श्रिंखलाओं में स्थाई प्रताओं को अपना कर व्यवसायों को अपने पर्यावरणिय प्रभाव को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभानी होती है प्रोध्योगी की में नवाचार कम कार्बन वाले भविश्य के लिए समाधान प्रदान कर सकते हैं नागरिक समाज संगठन और व्यक्ती जागरूपता बढ़ाने, नीतिगत बदलावों की वकालत करने और स्थाई जीवन शैली को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं भावी पीडियों को जलवायू परिवर्तन के बारे में शिक्षित करना और उन्हें परिवर्तन के दूट बनने के लिए सशक्त बनाना एक स्थाई भविश्य के लिए आवश्यक है जलवायू परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई एक साजह जिम्मेदारी है और साथ मिलकर हम एक अधिक टिकाऊ और लचीला भविश्य बना सकते हैं हमारी साजह जिम्मेदारी कार्यवाही हेतु आहवान पृत्वी हमारा घर है और हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसकी रक्षा करें हमें जलवायू संकट की तातकालिक्ता को पहचानना चाहिए और इसके प्रभावों को कम करने के लिए निर्णायक रूप से कार्य करना चाहिए आइए हम अपने दैनिक जीवन में स्थाई प्रथाओं को अपनाएं नीतिगत बदलावों की वकालत करें और एक स्वस्थ ग्रह के लिए आंदोलन में शामिल होने के लिए दूसरों को प्रेरिद करें आत्मसंतुष्टी का समय समाप्त हो गया है भविश्य हमारे हाथ में है आईए हम एक ऐसी दुनिया बनाने के लिए अपकार्य करें जहां लोग और ग्रह दोनों फल फूल सकें